हेलो मित्रों आप सबी का हमारे चैनल स्मार्ट एजुटेक में स्वागत हैं तो हम इन्पॉर्मेशन असिस्टेंट इंस उचनाच स्राइक के लिए मैं तो पूर्ण पर्षनोत्री सुरू कर रहे हैं जिसके अंदर RSMSSB में विबिन एक्जामस में आरके कंप्यूटर के किस्टन है तो जो भी साती नए हो वो मारे चैनल को सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन को प्रेस कर दो तो फर्स्ट किस्टन TCP IP रेफरेंस मोडल में एक एप्लिकेशन लेयर प्रोट्रोकॉल है एक एप्लिकेशन लेयर प्रोटोकॉल है जबकि ICMP एक इंटरनेट लेयर प्रोटोकॉल होता है तो दोस्तों RTP रियल टाइम प्रोटोकॉल एक एप्लिकेशन प्रोटोकॉल है इसका प्रयोग error की सूचना देने के लिए और error management समंधी query के लिए किया जाता है next question ICMP यनि internet control message protocol है तो ये हो जाएगा error भेजने के लिए gateway allow करता है तता message को अन्य gateway या host नियंत्रित करता है next है एक machine पर ICMP ने internet protocol software तता अन्य machine पर internet protocol software के मद्य संप्रेशन उप्लब्द करवाता है third है mole error condition report करता है और श्रोत को individual application program से error से समंध करना चाहिए तता problem को correct करने के लिए action लेना चाहिए तो इसमें उप्रुक्त सभी हो जाएगा और आगे next internet पर कौन सा protocol यूज होता है तो TCP IP प्रोटोकल यूज होता है तो मित्रों आगे next question है internet पर पर्यूग तोने वाला मानक प्रोटोकॉल है तो internet पर पर्यूग तोने वाला मानक प्रोटोकॉल TCP IP है next TCP IP निमलिकित में से किसका संक्सिप्त रूप है तो ये transmission control प्रोटोकॉल या internet प्रोटोकॉल है आगे निमलिकित में से कौन सा TCP IP model में transport layer का protocol नहीं है तो SCTP नहीं है बागी UDP, TCP और FTP तिनों है आगे next इसकी विया क्या देख लेते हैं TCP IP network model में 4 layers होती है TCP IP suite का हर प्रोटोकॉल इन 4 layers में किनी 2 layers को आपस में communicate करवाने का काम करता है इस model में lower level layer के लिए data provide करने का काम करता है जिसमें 2 host आपस में connect हो पाते है ये layer इस परकार है physical layer इसमें Ethernet, Token Ring और PPP है और second network layer और third transport layer और fourth application layer जिसमें telnet, HTTP, FTP और gop पर आता है next question निमलिक में से कौन सा network protocol नहीं है तो HTTP और SMTP और TCP IP network protocol है जेड गुंचार 10.59 है जो network protocol नहीं है आगे next question इन में से कौन सा protocol वेब पेज को upload करने के लिए प्रयोग होता है तो HTTP हो जाएगा hypertext transfer protocol आगे next है HTTP एक application layer protocol है जो www को सुचारू रूप से परभवी ड्रंक से काम करने में सक्सम बनाता है HTTP का विस्तारीत रूप किया है तो hypertext transfer protocol हो जाएगा आगे next question वेब पेज़ ट्रंसपर के लिए आम तोर पर इस्तेमाल किया जाना वला protocol है हैं तो HTTP हो जाएगा hypertext transfer protocol आगे next यह जो है basic computer instructor में भी आरका है यह वेब पेज़ ट्रंसपर के लिए आम तोर पर इस्तेमाल किया जाना वला protocol HTTP हो जाएगा आगे next question HTTPS में S का विस्तारीत रूप क्या है तो सिक्योर हो जाएगा hypertext transfer protocol सिक्योर नेक्स्ट है HTTP का port number है तो HTTP का port number 80 है next है www.preamble.com में HTTP चिनित अंस क्या है तो यह पूर्व संदी हो जाएगी तो HTTP www.preamble.com में HTTP चिनित अंस पूर्व संदी है HTTP hypertext transfer protocol में ऐसे नियम या विदिया है जो hypertext डेटरा संचन के लिए आउसेक होता है वेब सर्वर में data प्राप्त करने के लिए HTTP protocol का होना आउसेक होता है आगे next है निमली कितमे से कौन सा एक अनुपरियोग परियोद परत internet मानक प्रोटोकॉल है जिसका प्रियोग TCP IP connection पर सुदूर सर्वर से email को पुनर प्राप्त करने के लिए इस्तानी email client द्वारा किया जा नेक्स्ट क्यूस्टन HTML and XML markup बासा हैं तो यह SGML पर आधारित है SGML Standard Journalized Markup Language Markup Language को परिपासित करने की बासा है HTML, XML, SGML की ही application होती है यह सूचना सा 2013 के अंदर आ रहा है नेक्स्ट क्यूस्टन इंटरनेट प्रोद्योगी की मैं HTML का आसे हैं तो इसका आसे हो जाएगा Hypertext Markup Language हो जाएगा नेक्स्ट है HTML में M है तो Hypertext Markup Language हीनि M का हो जाएगा Markup जो सूचना सा 2013 के अंदर आ रहा है आगे नेक्स्ट क्यूस्टन HTML प्रयोग में लेता है तो यह फिक्स्ट एंग जो बासा पर आदारीत होता है उनको प्रयोग में लेता है एस्टी हैमल में Character Formatting के लिए प्रयोग में आता है तो यह हो जाएगा B भी आता है आई भी आता है और YouTube आता है तो 123 दोनों तिनों आजेंगे HTML में character formatting करने के लिए B text को bold करने में I text को italic करने में U text को नीचे line बनाने में के लिए प्रयोग आता है next question HTML form में X form और X form के बीच में समंद है तो इसके बीच में समंद हो जाएगा X form HTML की एक नई PD है किसी भी web page पर यदि आप user से कोई information लेना चाते हैं तो इसके लिए आप HTML forms का इस्तेमाल करते हैं उधरन के लिए जब भी आप कोई नई email ID क्रियेट करते हैं तो सबसे पहले sign up form बरते हैं ऐसा करके आप अपनी information web page के दोरा provide करते है X form HTML की नई PD है next question इसपेस डालने के लिए NBSP और दो इसपेस के लिए end ENSP चार इसपेस के लिए end EMSP टेब के लिए end NBSP NBFC और NBFC SP और NBSP आगे next है web दोरा प्राप्त किये जा सकने वाले HTML डोक्यमेंट के कहते हैं तो web page कहते हैं आगे next है इनमें से विशम का चाहिन करें तो साइबर इसपेस इंटरनेट और WWW तीनों ये network यनि कि ये तीनों network से समंदित हैं जबकि HTML एक computer बासा है साइबर इसपेस संगणक network दोरा जुड़कर आप सी संपर्क में बनने वाले वाता इंटरनेट एक दूसरे से जुड़े संगणों को का एक विश्वयापी network है और वर्ड वाइड वेब आपस में परस पर जुड़े आइपर टेक्स दस्तावेजों को इंटरनेट दोरा प्राप्त करने की प्रणाली है HTML यह वेब प्रश्टों के लिए एक परमुक मारकप बासा है यह किसी दस्तावेज में टेक्स टादरी जानकरी की सर्चना को निर्दरीद करता है नेक्स्ट क्यूस्टन HTML में टेक्स से परिबद कुंजी सब्दों से बने होते हैं यह हो जाएंगे कौनी एकोस्टक से HTML में कुंजी सब्दों से यह टेक्स कौनी एकोस्टक यानि एंगुलर ब्रेकेट से परिबद होते हैं तो थेंक्यू गाइज पूरा वीडियो देखने के लिए जो भी साती नए हो हमारे चैनल को सस्क्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर देवे